मुश्कार मैं राज मोहंतिवाडी आप देख रहे हैं बिहारी न्यूज पटना फिर से लॉकडाउन हो गया है 10 से 16 जुलाई तक यह लॉकडाउन पटना के टीम कुमार रवी ने नोटिफिकेशन जारी कर बता दिया है कि पटना 10 से 16 जुलाई तक लॉकडाउन में रहेगा और यह लॉकडाउन क्यों लगाया गया है उसका कारण पटना वासी है पटना के लोग हैं जो गैर जिम्मेदार रूप से इस कोरोना काल में बाहर निकल रहे हैं बीना मास के बेवजब बीना काम के सरकों पर घूम रहे हैं उनके वज़से फिर से पटना लॉकडाउन हो ग इसके अलावे जो रासन की दुकाने थी सब्जी की दूद की दूद की दुकाने थी वो समय पर खुलेंगे समय पर बंदोगी यानि की सुबह 6 से 10 बजे तक और साम को 4 से 7 बजे तक ही यह खुली रहेंगी आपको इसी समय के अंतराल में जाकर अपनी जरूरी की समानों को बेवज़ा सरक पर निकलने वालों की सोटाई होनी अपता है अगर आप मास्क पहने बिना बाहर निकलते हैं तो भी आपकी सोटाई होनी ता है और यह जरूरी है आपके लिए बिहार के लिए पटना के लिए कि आपको अगर आप अपने मन से खुद से अपनी सुरक्षा न लेकिन पतना के लोगों को नहीं है। पतना के लोगों को नहीं। मासके लिए उनकी जान ले रहा है। जान भचानेवन उनकी जान ले रहा है वह फेस ही लिए समस्क पात पहन है कोई मतलब नहीं है कि आपकों पतना प्लगावायर हो गया है कि कुछ अखल नहीं है अपते वासिएु में कि वह मास्क पहण कर जायें किसी से बात कर रहे हैं तो मास्क रहे हैं कि बात करते हुग करते हुए मस्क धाले रहे हैं कि पॉसल्सील सब्चेंसिंग और लग्ड़ पॉट पटना बचेगा बिहार बचेगा तो आगे इस साल दो साल में आपको अपनी सुंदर्ता दिखाने का मौका मिल जाएगा फिलहाल छुपाईए नहीं मास को चेहरे पर लगाईए नाक और मुह को अच्छे से ढगिए ताकि कोरोना का जो अंदर जाने के प्रवेस दोवार है आ लेकिन अगर अभी भी आप नहीं सुदरे तो यह सुलह का लॉकडाउन कितने दिन आगे बढ़ेगा आपको इस बात का अंदाजा फिलहाल नहीं लग रहा है यह समय है कि अब आप सचेत हो जाईए अगर नहीं हुए हैं अब तक तो हलांगी आपको सचेत तो काफी पहले ह हो जाना चाहिए था 75 दिन का लॉकडाउन था क्या आपने उस लॉकडाउन में कुछ नहीं समझा कुछ नहीं जाना क्या दुनिया और देश को देखकर आपकी इस्तिति का अनुमान नहीं हो रहा है कि कौरोना कौनसी बीमारी है इतनी खतरनाक वाइरस से भी अगर आप इस पाउसा जार हम जाच कराएं कि फिछले 2-3 महीना से वह यहीं कर रहे है हाना और सरकार यहीं करते रहेगी बिहार में ऐसा ही चलता है सरकार तो नहीं ध्यान दे रही है तो आप भी अपनी शुरक्छा अपने पडिवार के सुरक्छा पर ध्यान नहीं देंगे क्या ही मतलब का आवा सुरक्षित नहीं है भी भी आईपी लोग संक्रमित हो रहे हैं तो और आप बाहर घूम रहे हैं क्या मतलब है जाच की संक्या 6,000 सारे 6,000 हो रही है और कोरोना निकल रहा है सारे 700 सोचिए कि किस इस्तिति में क्या परसेंटेज को निकलने का और यह जाच ना होने का नतीजा है बिल्कुल है यह सरकार तो इसके परती जवाब दे हैं लेकिन क्या सरकार की जवाब दे लेने के चक्कर में हम अपनी सुरक्षा नहीं करें क्या आप अपनी सुरक्षा नहीं करेंगे क्या आप सवाल उठाते रहेंगे अपनी सुरक्षा नहीं करेंगे घर में न करने वाला है कि आपको अब सुधरना पडएगा अगर नहीं सुधरते हैं तो याद रखरती यृ बिहार बरमाद हो जाएगा यह पत्व परवद २हीं होगा क्यों कि अभी वाइरस इस स्तिती में है कि जहां नहीं पहुंचना चाहिए ह। वहाँ के पहुंचा जहां और सोचिए कि अगर अभी भी नहीं सोचेत हुए तो जब कम्यूनिटी ट्रांस्फर्म में घुसेगा बिहार तो किस इस्तिती में जाएगा बिहार आपसे अनुरोध है घर में रहिए यह जरूरी है और यह लॉकडाउन मानिया साथ दिन अगर यह साथ दिन आप घर में रहें बेवज़ा बाहर नहीं निकले तो हो सकता है कि आगे की इस्तिती हमारे लिए थोरी बेहतर हो जाए आठ जुलाई को रिपोर्ट आया बिहार हेल्थ डिपार्टमेंट का कि छे लगबग 6,000 के जाच में 700 कोरोना पोजिटीव पूरे बिहार से मिले पटना में उसकी संख्या उन 700 में 235 थी उन 235 संक्रमितों की संख्या से पटना का जो कूल पोजिटीव मामलों की जो संख्या हो गई वो जिसमें से 641 घर गए हैं ठीक होके 12 लोगों ने जान गवाई है और 698 केस अभी भी एक्टीव है कि सुचिए 698 यानि 700 केस एक्टीव है लेकिन हम पटनावासी सुधरने का नाम नहीं ले रहे हैं लॉक्डाउन 10 जुलाई से लागू हुआ है इस लॉक्डाउन में पहले की तरह की हिस्तिती है बैंक एटीएम जो एसेंसील चीजे वह खुली रहेंगी बस से जुरी जो है जो पटना से बसे खुलती है उस पर अभी तब कोई कोडिफिकेशन नहीं आया तो काना मुस्किल है ट्रेन 12 अगस्तक तो ऐसे भी लॉक्डाउन में हैं लेकिन जो चल रही थी साइध वह चलती रहें इस पेसल ट्रेन जो चल रही थी क्योंकि वह कैंसरकार के हाथ में कैंसरकार इस पर क्या निर्णने लेती है यह देखने वा नहीं है इस तरह से खुले भूम रहे थे हम बीना बेवज़ा जो लॉक्ड अनलॉक शुरू हुई थी उसके बाद से जीस प्रकार की प्रक्रियाएं बनी थी बेवज़ा भूमने की शुरू हो गई थी पाटिया करने की वह सब बंद कर दी गई है रिलिजियस काम पूर्ण रूप से बिहार के वासियों के लिए बिहार के लोगों के लिए किसी भी अने लोगों के लिए बंद कर दिया गया है कोई भी धार्मिक कार्म अभी फिलहाल नहीं होगा इन साथ दिनों में आप नहीं कर सकते हैं जब तक यह लॉकडाउन है किसी हमat परकार का गैर सरकारी वाहन परोड़ों पर नहीं चलेगा सरकारी को ज़क hatır उचान को अने की इजाज़त है और इसके अलावा जो नगर निगम है जरूरी के जो करमचारी है सेनिटाइजेशन के और वाटर सप्लाई वगएरा कि वो काम पर आएंगे और इस बार सकती से पालन किया जाएगा और पटना के डीम ने सापका है कि अगर नहीं मानियेगा तो गारी जब्त जो होती थी वो तो हो गई ही आप इस बार आपकी पिटाई चाहिर तवर पर की जाएगी बीना मास्क के जो भी दिखेगा उसकी सोटाई की जाएगी से पटना-वास्यों से बिहारी निज पानूरोद है कि क्रिप्या करके घर में रहें सूरक्षित रहें बिहारको सुरक्षित रखें यह हमारे लिए ज़रूरी यिए बिहार के लिए जरूरी आगर इन साथ दिनों में हम नहीं शुकार्ण सुद है तो याद रख़िएगा क इस नियम कानून का पालन करिए, सुरक्षित रहिए, बिहार को सुरक्षित रखिए, धन्यवाद.